हेलो फैन वेलकम बैक जैसा कि इसके पहले आप दो बैक्स के बीच में कमपैरिजन देखने को मिलेगा यानि कि इस वीडियो में टीविए सपाचे आर्टीया टूंड़ फोर भी बियाशिक्स होंडा और टू पैंटो और और बजास पुलसर नस्टूंड बैक्स के बीच में क इस वीडियो को देखने के बाद आपकी सारी कनफीजन दूर हो जाएगी और आप खोदी चूस कर पाएंगे कि आपको कौन सी लेनी चाहिए तो चलिए इस वीडियो में आगे बढ़ते हैं लेकिन इससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है अगर आपने अभी तक इस चैनल को सामिल है तो ही होंटा हॉर्त ने 2.0 में में टोटल 4 कलर ओपशन दिए गया है जिसों मैट एसे ग्रे मेट रिम मैटमार ब्लू मेटालिक मैट शंगार यह एलालीग और पालिग शंग यहने से ब्लेक सामिल है तो ही बजाज सपॉंधर ने में आपको काफी सारी कलर ओपशन मिल जाते हैं इसमें फिलाल अभी चार कलर ओप्शन दिये जा रहा है जिसमें ग्रेफाइट ब्लैक मिरेज वाइड फैरी एलो और वाइड रेड सामिल है लेकिन कंपनी ने एनेश टू अंडेट में चार नए कलर ओप्शन और एड कर दी है जो कि आपको 23 अक्टूबर से और नेश टू अंडेट ब्यस्स का जो नया कलर दिया गया है इसमें आपको थोड़े से अलग कलर के आपको ग्राफिस देखने को मिलेंगे और इसके विल को वाइड कलर का दिया गया है तो वहीं बात कर देते हैं इनके डिजाइन की तो यहां पर इन तीनों बाइक्स के ड पर आगेंगे में नीचे सारण इंजन काला दिया गया है और इन तीनों बाइक्स में दो लेयर की आपको स्प्लीट सीट मिल जाती है तो इन बाइक्स को आप फ्रंट से देख सकते है इनके फ्रांट हैड्लेम को डिजाइन को देख सकते हैं इसके ल informação आप सार का देख सकते आगे बात के लिएते हैं इन तीनों बाइक्स के इंजन की तो अपाचे आर्टिया टूहूंडट फोर मी में 197.75 CC का SI 4-Stok oil-cooled BS6 compliant race-tuned fuel injection इंजन दिया गया है तो ही हुंडा हरने 2.0 में 184.40 CC का SI 4-Stok BS6 compliant हुंडा इको टेक्नोलजी के साथ प्रोग्राम फिल इंजन दिया गया है तो यहां पर इन तीनों बाइक्स में सबसे कम पावर आपको देखने को मिलती है क्योंकि इसका इंजन भी 184 CC का है तो यहां पर इन तीनों बाइक्स में अगर आपको थोड़ा से ज्यादा पावर फुल बाइक्स चाहिए तो आप बजास पर्सर NH200 BS6 को ले सकते हैं इसके अलाव बजास पर्सर NH200 में ट्रीपल स्पार्क टेकनोलजी दी गई है जो कि बजास का पेटेंट टेकनोलजी है जो कि बाइक के पावर थ्रोटल रिस्पॉंस को और बढ़ाने में मदद करता है तो हैं टीबिया सपाचे में आपको फाइप स्पी स्पेंशन की तो अपाचे के फ्रोंट में टेलिस्कॉपिक और रियर में मोनो ट्यूब मोनो स्पेंशन दिया गया है तो हैं होंडा और ने 2.0 के फ्रोंट में अपसाइड डाउन फॉर्क और रियर में मोनो स्पेंशन दिया गया है तो यहां पर इन तीनों बैक्स के रियर तो यहां के बात कर लेते हैं इन 3 वाइक्स के कुछ फीचर्स की, कि इन 3 वाइक्स में आपको क्या क्या फीचर्स मिल जाती है, तो TVS अपाचे RTI 200 V6 में आपको सेफटी के लिए डूर चनल का ABS दिया गया है, जिसमें RLP कंट्रोलर भी दिया गया है, honda hornet 2.0 में single channel का ABS मिलता है, तो ही चनलч wifi मिलता है, TVS अपाचे के headlamp में LED लेट लगा हुआ है, LED position lamp दिया गया है, hornet 2.0 के headlamp में LED लेट लगा हुआ है, और LED position lamp दिया गया है, तो ही NS200 के headlamp में Halogen bulb के साथ DRLOS दिया गया है, tetbyasa में fully registered display मिल जाता है, जिसमें TBS Smart Connects feature भी दिया गया है जिसमें आप अपने mobile phone को connect करके काफी सारे information ले सकते हैं इस display में speed, auto meter, fuel, gear position और average speed की जनकारी मिल जाती है इसके लगा mobile apps ची connect करने पर आपको crash alert, turn by turn navigation, SMS, call alert के feature भी आपको देखिने को मिल जाते हैं तो ही Honda Honda 2.0 में भी आपको fully digital meter मिल जाता है जिसके display को 5 level तर कंट्रोल किया जा सकता है इसमें mobile connectivity का feature नहीं मिलता है इसके display पर gear position, service due indicator, battery voltometer, fuel और speed show होता है इसके लगा इस display के left और right पर turn indicator light दिया गया है इसके लगा इस display के नीचे आपको कुछ indicator lights मिल जाते हैं जिसमें neutral light, ABS light, headlame high beam light और misleading light दिया गया है तो हैं बजास पलसर NS200 में digital analog meter मिलता है इसमें आपको fully digital देखने को नहीं मिलता है और इसमें mobile connectivity का feature भी नहीं दिया गया है इसका जो meter है तीन पार्ट में divided है जिसके पहले पार्ट में neutral light, high beam light, battery light, engine oil check light, temperature light और engine malfunction light दिया गया है इसके लगा बजास का logo भी दिया गया है इसके दूसरे पार्ट में ABS light और fuel indicator दिया गया है जबकि इसके तीसरे पार्ट में side stand indicator, clock, speedometer, autometer और trip की जनकारी मिल जाती है इसके लगा दो switch भी दिये गया है, जिसमें mode of set दिया गया है इसमें आपको gear position देखने को नहीं मिलता है TBS ATR में race tuned sleeper class दिया गया है जो कि 22% तक class force को reduce कर दिता है sleeper class ना ही आपको Honda Honda में मिलती है और ना ही NS200 में मिलती है Apache ATR 204V में racing double exhaust system दिया गया है जो कि देखने में भी काफी stylish लगता है तो ही Honda 100 में भी आपको stylish exhaust मिल जाता है लेकिन वही NS200 में exhaust system काफी नीचे छोटा सा दिया गया है लेकिन इसके sound में आपको कोई भी कमी देखने को नहीं मिलेगी ATR 204V में GTT यानि की glide through technology दी गई है जिसे कि आप traffic के समय बिना throttle दिये bike को पहले gear में 7 km per hour, दूसरे gear में 12 km per hour और तीसरे gear में 17 km per hour के speed से आप bike को बिना throttle दिये चला सकते हैं Honda Hornet में ऐसा कोई feature नहीं मिलता है और ना ही आपको NS200 में मिलता है ATR 204V में new racing split seat मिल जाती है और इसके rider seat और pillion seat के बीच में थोड़ा सा gap दिया गया है तो ही Honda Hornet में भी आपको stylish split seat मिल जाती है जिसके rider और pillion seat में gap नहीं दिया गया है तो ही split seat आपको NS200 में भी देखने को मिल जाती है ATR 205V में split grab rail दिया गया है Honda Hornet में भी मिल जाता है और NS200 में भी आपको split grab rail मिल जाता है RTI 204B में engine kill switch दिया गया है और engine kill switch आपको Hornet 2.0 में मिल जाती है और NS200 में भी मिल जाती है Honda Hornet 2.0 में आपको 1000 switch मिल जाता है और ये switch नहीं आपको pulsar मिलती है और नहीं आपको Apache में मिलती है RTI 204B में engine call लगा हुआ है होने 2.0 में भी लगा हुआ है और नश-200 में भी आपको इंजन काउल लगावा मिल जाता है अपाचे अच्छा-ट्या 204W में रियर के साइड दो मटगाड मिल जाते हैं यह था इन तीनो बैक्स के फीचर जिसके बारे मैंने को सारी बाते डीटेम बता दिए हैं यहां पर इन तीनो बैक्स में थोड़ी सी ज्जादा की आपको अच्छा लगाइप को सकते हैं तो यह आगे बद करे देंगे तो अपाचे आट्या 204-वी ब्यासिस के फरंट में 90व सब्सक्राइब देखने को मिल जाती है जिससे कि यह बाइक का लुक तोड़ा सा और भी बढ़ जाता है इसके लाबा यह बाइक सड़कों पे काफी अच्छी ग्रिप बना के चलती है तो आगे बात के लिए थे इनके ब्रेकिंग सिस्टम की तो पाचे आट यह तो पाचे यह तो यह को मिल जाती है लेकिन देखने को मिल जाती है अंके मालेज और अछिफीट की लेकिन मेल खौप सिर्ट बताने से पहले मैं क्लिया कर देना चाहता हूं मैं जो भी mileage और टॉप इसी बताऊंगा वह फिक्स नहीं होगा थोड़ा से ज़्यादा या कम भी हो सकता है वो आपके riding condition और आपके bike के maintenance के उपर depend करता है तो TBA सपाचे RTI 200 4V BS6 आपको एपरोक्स 45 के MPL तक mileage देदेगा तो ही Hornet 2.0 आपको 50 के MPL तक एपरोक्स मालेश दे देती है तो ही NS200 में आपको 40 से 42 के MPL तक एपरोक्स मालेश मिल जाती है तो यहाँ पे इन तीनों bikes में थोड़ी से ज़्यादा आपको mileage Honda Hornet 2.0 में देखने को मिल जाएगी तो ही सबसे कम mileage आपको NS200 में मिलेगी तो ही आगे बात करेते हैं कि टॉप स्वीट की तो अब आचे आट यहाँ कि टॉप स्वीट 127 के MPL तक है जो की कंपनी ओफिसली क्लेम की है लेकिन यूजर्स इसको 135 की MPL तक के स्वीड में भी चला चुके है तो ही Hornet 2.0 का टॉप स्वीट 130 के MPL तक है तो ही Pulsar NS200 की टॉप स्वीट 135 के MPL तक है यहाँ पर इन तीनो बैक्स में थोड़ी सी अच्छी टॉप स्वीट आपको NS200 में देखने को मिल जाती है तो इन तीनो बैक्स में सबसे कम जो टॉप स्वीट है वो Hornet 2.0 में देखने को मिल जाती है क्योंकि इसमें इंजिन भी थोड़ा सा कम पाउर का दिया गया है तो ही आगे बात के लेते हैं इनके कुछी डाइमेंशन की तो अप आच्छे हाट या 2040 बैसिस का लेन कालेन 2050 mm, वी 790 mm, हाइट 1050 mm, विलबेस 1353 mm, ग्रॉणकेश 180 mm, शैटर लाइट 800 mm, फिटंक कासिट तो इंद सुए लिटर और इसका करवेट 153 kg है तो यह नशुन टूपट का लेंद, 2017 अमम, वीज, 804 अमम, हाइट, 1075 अमम, विल्वे, 7363 अमम, ग्राउड क्रेंश, 168 अमम, सीठ हाइट, 805 अमम, फ्यूल टांक का शुरी 2 लिटर, और इसका करवेट 156 kg है, तो यहाँ पे इन तीनों बाइक्स में थोड़ी सी आपको अच प्राइस की प्राइस कितनी है तो हाला कि इन तीनों प्राइस की प्राइस थोड़ी सी पहले से बढ़ गई है तो टीबे से पाचे आट याट टू ओंड़ फोर वे बैसे का एक्सरूम दिल्ली का प्राइस सिंगल चनल एबियास के साथ 1,25,000 रुपीज यानि की 1,25,000 रुप यानि की 1,274,000 रुपे तक मिल सकती है तो ही होंटा और ने 2.0 B.S.S. का एक्सरूम दिल्ली का प्राइस 1,26,927 रुपीज यानि की 1,26,927 रुपे तक है तो ही इसके अंड़ोड प्राइस की बात करें तो इसका एप्रोक्स अंड़ोड प्राइस 1,49,300 रुपीज यानि की एक लाग कौंचा से जार 300 रुपे तक है तो ही बजास पलसर ने 2,266 का एक्सरूम दिल्ली का प्राइस 1,31,219 रुपीज यानि की 1,31,219 रुपे तक है अगर इस बाइक के अंड़ोड प्राइस की बात करें तो यह लगबग आपको 1,51,000 रुपीज यानि की 1,21,10 रुप सारी बाते बता दिए इन तींो बाइक से क्या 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 डिफरिंस यह भी मैने आपको बता दिया तो इन 3 वैकस में जो भी आपके बज़ट के अंदर आ रही है उसको बbor ले सकते है